नमस्कार, India News देख रहे हैं आप, मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। shraddha murder हत्याकांड ने पूरे देश के दिल को झकझोर दिया है। दिल्ली के मेहरौली इलाके में अपनी live in partner Shraddha Walkar की गला घोंटकर हत्या करने और उसके शव के टुकड़े करने के आरोपी आफ़ताब अमीन पूनावाला अपने परिवार से नहीं मिलना चाहता है। तिहाड़ जेल में बंद आफ़ताब पूनावाला ने अपने परिवार के सदस्यों से मिलने से इनकार कर दिया है। अब तक आफ़ताब ने अपने परिवार के किसी भी सदस्य या फिर दोस्त से मुलाकात नहीं की है। इतना ही नहीं, उसने फोन पर भी किसी से बात नहीं की है। वो जेल में अपने ही में ही मगन रहता है और किताबें पढ़ता रहता है। इसकी जानकारी जेल अधिकारियों ने दी है। जेल अधिकारियों ने कहा कि आफ़ताब पूनावाला छब्बीस नवंबर से तिहाड़ में कैद है, मगर उसने अभी तक जेल प्रशासन को अपने परिवार या दोस्तों के नाम जमा नहीं किए हैं जो जेल में उससे मिल सकते हैं। हालांकि आफ़ताब ने अपने साथी कैदियों से कहा है कि वो इस सप्ताह के अंत में किसी से मिल सकता है। हालांकि उसने अब तक जेल प्रशासन को किसी भी मिलने वाले का नाम और उनके कोई डिटेल्स नहीं दिए हैं। जेल मैनुअल के मुताबिक हर कैदी को जेल के इंटरव्यू रूम में हफ्ते में दो बार अपने परिवार के सदस्यों या फिर दोस्तों से मिलने की इजाजत होती है। किसी कैदी को किसी बाहरी व्यक्ति से मिलने से पहले जेल अधीक्षक परिवार के सदस्यों और दोस्तों की लिस्ट जमा करवाता है और उनका सत्यापन करता है और उसके बाद ही आगंतुकों को सप्ताह में दो बार जेल आने की लिखित अनुमति दी जाती है और उसके बाद कैदी को मिलने दिया जाता है। एक जेल अधिकारी ने कहा कि हमने आफ़ताब पूनावाला को दो कैदियों के साथ एक सेल में रखा है, जहां वो चौबीसों घंटे सी सी टी वी की निगरानी में है। उसके साथ ही कैदी जिन पर चोरी का आरोप है, ये भी सुनिश्चित कर रहे हैं कि वो खुद को नुकसान न पहुंचाए या किसी दूसरे कैदी की तरफ से हमला न किया जाए। फुटेज के माध्यम से उस पर नजर रखने वाले अधिकारियों ने देखा कि वो अपने साथी कैदियों से बहुत कम बात करता है। वो अपने सेल में पढ़ने में समय बिताता है। हमारे अधीक्षक ने आफ़ताब को मुलाकात और फोन यूज करने के नियमों के बारे में जानकारी दी है, ऐसा एक अधिकारी ने कहा है। मगर उसने कहा कि वो किसी से मिलना या बात नहीं करना चाहता है। shraddha हत्याकांड के आरोपी आफ़ताब पूनावाला के इस व्यवहार से हर कोई और जेल अधिकारी भी हैरान है, क्योंकि वो फोन पर भी अपने परिवार से बात नहीं करता। इतना ही नहीं, उसने जमानत अर्जी वापस ले ली है जो उसके वकील ने पिछले सप्ताह अदालत में दायर की थी। जेल में आफ़ताब केवल अपने वकील से ही बात करता है। बीते दिनों आफ़ताब ने शनिवार को दिल्ली की अदालत को सूचित किया था कि उसने वकालतनामा पर साइन किए थे, लेकिन उसे जानकारी नहीं थी कि उसकी ओर से जमानत याचिका दायर की जाएगी। आफ़ताब पूनावाला ने जज से कहा कि मैं चाहता हूं कि वकील मुझसे बात करें और फिर उसने जमानत याचिका वापस ले ली। अदालत ने मामले की अगली सुनवाई के लिए बाईस दिसंबर की तारीख तय की है। इस खबर से जुड़ी तमाम अपडेट्स हम आप सभी तक पहुंचाते रहेंगे। बने रहिए India News के साथ। धन्यवाद।